Hello everyone, welcome to Tejas career academy. Guys, आज है एट्थ ऑफ अप्रैल और आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे कुछ घटनाओं के बारे में और उससे संबंधित घटनाओं से संबंधित यहाँ एमसीक्यू जो कि आपका छत्तीसगढ़ करेंट अफेयर्स के लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, चलिए शुरुआत करते हैं आज के इसके पहले क्वेश्चंस का देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी किए गए इंडिया जस्टिस रिपोर्ट, ठीक है, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट के अनुसार न्याय प्रक्रिया में राज्य को कौन सा स्थान मिला है? तो इंडिया जस्टिस रिपोर्ट पहली चीज जारी कौन करता है, कौन, ठीक है, कौन जारी करता है? टाटा ट्रस्ट। ध्यान रखिएगा, टाटा ट्रस्ट के द्वारा जारी किया जाता है। दूसरी बात, किस वर्ष के लिए, कौन सा, किस वर्ष के लिए, तो याद रखना है 2022 के लिए। कब जारी हुआ, कब जारी हुआ, तो याद रखना है यहां पर आपको फोर्थ ऑफ अप्रैल, चार अप्रैल को जारी किया गया टाटा ट्रस्ट के द्वारा, सॉरी 6 अप्रैल को जारी किया गया, ध्यान रखिएगा यहां पर सिक्स्थ ऑफ अप्रैल के लिए और वर्ष 2022 के लिए, ठीक है, वर्ष 2022 के लिए टाटा वर्ष के द्वारा इंडिया जस्टिस रिपोर्ट जारी किया गया। और इंडिया जस्टिस रिपोर्ट का मतलब क्या है, न्यायालय के प्रक्रियाओं के माध्यम से, ध्यान रखेंगे आप, न्यायालय के प्रक्रियाओं के माध्यम से। तो न्यायालय में प्रक्रिया की अगर हम बात करें तो पुलिसिंग भी आ जाएगी, एफआईआर होगा, फर्स्ट इंडिकेट, ठीक है, फर्स्ट इनसाइट रिपोर्ट की अगर हम बात करें, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट के बारे में बात करें, इन सारी चीजों को इंक्लूड करते हुए अगर आप देखिएगा यहाँ पर, तो टाटा ट्रस्ट के द्वारा 18 बड़े राज्यों में, 18 बड़े राज्यों में जहां आबादी 2 करोड़ से भी ज्यादा है, 2 करोड़ से ज्यादा की आबादी वाले राज्यों में सर्वे किया गया, रिपोर्ट निकाला गया और इसमें छत्तीसगढ़ को अगर आप देखेंगे तो छत्तीसगढ़ को नाइन्थ रैंक मिला है। कौन से नंबर पे है? नाइन्थ रैंक पे, ठीक है। वहीं ठीक इसके विपरीत अगर हम आपसे बात करें तो ये रिपोर्ट 2020 में सेवेंथ नंबर पे था। 2020 में कौन सा पोजीशन, सेवेंथ पोजीशन था। क्लियर रहेगा। अब बात आती है कि टॉप में कौन सा स्टेट है, तो टॉप में है आपका कर्नाटक, ध्यान रखिएगा कर्नाटक जो कि फर्स्ट रैंक पर है। वहीं अगर हम छत्तीसगढ़ में पुलिसिंग में अगर देखें, छत्तीसगढ़ का ओवरऑल रैंकिंग की अगर हम बात करें तो इनको 5.20 मार्क्स मिला है, 5.20 मिक्स, मार्क्स मिला है आउट ऑफ 10, ठीक है, और नाइन्थ पोजीशन पे है। और इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो बिहार, उत्तर प्रदेश सबसे लास्ट में आता है और साथ ही साथ बिहार सिक्सटीन्थ पोजीशन पे है। ऐसे कुछ बड़े राज्यों पे जहां पे जनसंख्या जो है 2 करोड़ से ऊपर की है, इनमें आपका छत्तीसगढ़ का रैंकिंग जो है वो नाइन्थ रैंकिंग है। क्लियर रहेगा, याद रहेगा। चलिए तो आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण संबंधी नियमों के उल्लंघन में किस राज्य के उद्योग दूसरे स्थान पर हैं? तो पर्यावरण संबंधी नियम और उद्योग, तो जो भी उद्योग यहाँ पर रन हो रहे हैं, जो चलाए जा रहे हैं, इनमें पर्यावरण संबंधी जो नियमावली बनाई गई है उसको ब्रेक करने के मामले में छत्तीसगढ़ दूसरे नंबर पर है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। छत्तीसगढ़ के उद्योग धंधे जो हैं वो सेकेंड नंबर पर हैं, ओके। और इन्हीं सब प्रकरण के मामले में अगर आप देखिएगा तो प्रकरण में उद्योगों का अगर देखें तो उद्योग जो है उद्योगों के ऊपर कार्यवाही में कार्यवाही में फ़र्स्ट, ध्यान रखिएगा, कार्यवाही में फ़र्स्ट रैंकिंग है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ में कुल उद्योगों की संख्या जो है अभी जिनको बंद करने की बात कही गई है वो है आपका टोटल 412। तो छत्तीसगढ़ में पर्यावरण संबंधी नियमों को पालन न करने के लिए 412 उद्योगों को बंद करने के निर्णय लिए गए हैं, ठीक है, बंद करने का आदेश जारी किया गया है। और अब आती है यहाँ पर अगर आप देखेंगे कि छत्तीसगढ़ तो सेकंड नंबर पे है, तो नंबर वन पे कौन है? तो नंबर वन पे है महाराष्ट्र, जहां पे छह सौ अड़सठ उद्योगों को बंद करने की बात कही गई है, ठीक है, जो कि पर्यावरण संबंधी नियमावली के अधीन नहीं आते हैं। और एनजीटी जो आपका होता है यहाँ पर, जो कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल जो होता है पर्यावरण संबंधी मामलों में, अगर आप कोई इंडस्ट्री स्थापित करते हैं तो आपको यहाँ पर ग्रीन ग्रीन कार्ड प्रोवाइड किया जाता है, यानी आपको अलाउ किया जाता है कुछ मानकों के साथ, कुछ स्टैंडर्ड के साथ। तो उनमें से कोई भी स्टैंडर्ड फॉलो ना करने के मामले में छत्तीसगढ़ के उद्योग जो है सेकंड नंबर पर आते हैं। तो पूछा यही गया था कि राज्य के उद्योग दूसरे स्थान पर हैं, तो छत्तीसगढ़ राज्य के दूसरे उद्योग स्थान पे, पहले में कौन है? महाराष्ट्र। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर क्या बन जाएगा? करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा आपका बी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, तंबाकू उपयोग उपयोगिता वाले राज्यों की सूची के अनुसार प्रदेश के कितने प्रतिशत लोगों द्वारा तंबाकू सेवन किया जाता है? तो तंबाकू उपयोगिता राज्यों की सूची में अगर आप देखेंगे तो छत्तीसगढ़ की अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ का कुल 39.1% पॉपुलेशन क्या है, तंबाकू कंज्यूम करती है, ठीक है, तंबाकू कंज्यूम करती है। इनमें से अगर आप देखेंगे तो 13 से 15 साल के 8% ऐसे बच्चे हैं, 8% ऐसे बच्चे हैं जो स्कूली शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं और वो भी तंबाकू का सेवन करते हैं। क्लियर रहेगा, स्कूली शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, स्कूल जाने वाले विद्यार्थी भी यहाँ पर तंबाकू का सेवन करते हैं। तो छत्तीसगढ़ में ओवरऑल अगर हम बात करें, अभी आप लोगों को पता होगा कि तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम चलाया जाता है, तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम चलाया जाता है और छत्तीसगढ़ को तंबाकू मुक्त करने का निर्णय 2030 का रखा गया है, टारगेट रखा गया है कि 2030 तक हम क्या है, तंबाकू को कंप्लीटली नियंत्रण कर लेंगे, तंबाकू जो है हमारे यहाँ यूज नहीं होगा, ठीक है, तंबाकू मुक्त राज्य में हम आ जाएंगे। लेकिन अभी अगर यहाँ पर जो परसेंटेज है 39.1% का, इसके अलावा 13 से 15 वर्ष तक के बच्चों का 8% का जो परसेंटेज है, ये डेटा कहीं और ही लेकर के जा रहा है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, पूछा जा रहा था कि तंबाकू उपयोगिता वाले राज्यों की सूची में छत्तीसगढ़ के कितने प्रतिशत ऐसे लोग हैं जो तंबाकू उपयोग करते हैं, तो करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहाँ पर आपका 39.1%, ठीक है। इसके अलावा 28.22.8% यहाँ पर कौन है, मेंटल पेशेंट, मानसिक बीमारी से ग्रस्त लोग, ठीक है, मेंटल डिजीज, ठीक है, डिजीज, मेंटल डिजीज वाले यहाँ पे 22.8% ऐसे लोग हैं जो छत्तीसगढ़ में मानसिक बीमारी से जूझ रहे हैं। क्लियर रहेगा।
अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य महिला उद्यमिता नीति कब से कब तक लागू की जाएगी? तो पहले आपको इसमें देखना है कि राज्य महिला उद्यमिता नीति, इंटरप्रेन्योरशिप पॉलिसी की अगर हम बात करें तो महिलाओं को यहाँ पर ऋण जो है, अगर आप उद्योग लगाते हैं महिला उद्यमिता नीति के हिसाब से, तो इसमें आपको विशेष छूट का प्रावधान किया गया है। ध्यान रखेंगे, विशेष छूट का प्रावधान किया गया है। जैसे विनिर्माण में अगर आप लगाते हैं, ठीक है, विनिर्माण में तो राज्य सरकार आपको लोन देगी 40 लाख रुपए तक, ठीक है, 40 लाख रुपए तक का आपको लोन प्रोवाइड किया जाएगा। वही अगर आप सेवा क्षेत्र में लगाते हैं, सेवा क्षेत्र में अगर आप काम करते हैं तो सेवा क्षेत्र के लिए यहाँ पर 20 लाख, 25 लाख रुपीस। और वहीं अगर आप प्रोडक्शन में अगर आप हम बात करें, औद्योगिक में, व्यापार व्यवसायिक में अगर हम बात करें, व्यवसाय के लिए अगर हम बात करें तो यहाँ पे 10 लाख रुपीस तक का आपको राज्य सरकार द्वारा मदद की जाएगी। इसके अलावा महिला स्व सहायता समूह के लोगों को विशेष अनुदान की व्यवस्था की गई है। और साथ ही साथ आपको याद रखना है कि अगर कोई व्यक्ति यहाँ पर विनिर्माण, सेवा, व्यवसाय इन सभी को एक साथ लेकर के चल रहा है और उसका प्रोजेक्ट बड़ा है, यानी विनिर्माण प्रोजेक्ट की बात करें, सेवा क्षेत्र का प्रोजेक्ट है, व्यवसाय है, बिजनेस संबंधी कोई प्रोजेक्ट है, तो इन सभी के लिए आपका क्राइटेरिया निर्धारित किया गया है और इसके लिए टाइम पीरियड दिया गया है 2023 से 28 तक का, 2023 से 28 तक का। तो उद्यमिता नीति कब से कब तक लागू होगी? तो 2023 से 2028 तक राज्य महिला उद्यमिता नीति लागू किया जाएगा छत्तीसगढ़ के प्रीमाइसेस में। क्लियर रहेगा। स्व सहायता समूहों के लिए आर्थिक सहायता, इसके अलावा एक वर्ष तक का अतिरिक्त समय लोन चुकाने का, साथ ही साथ विशेष अनुदान की व्यवस्था भी राज्य सरकार के द्वारा की गई है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या बन जाएगा? करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहाँ पर डी, 2023 से 28, 5 वर्ष के लिए। अगला क्वेश्चन है, एक भारत श्रेष्ठ भारत युवा संगम 2023 में राज्य के किस संस्थान को शामिल किया गया है? तो एक भारत श्रेष्ठ भारत युवा संगम फेज टू, ध्यान रखिएगा, फेज टू के लिए 2023 फेज टू के लिए राज्य के एनआईटी रायपुर को, एनआईटी रायपुर को एनआईटी नागालैंड के साथ, NIT Raipur plus NIT Nagaland के साथ कंबाइंड रूप से युवा संगम, युवा संगम के लिए नोडल एजेंसी बनाई गई है। ठीक है, नागालैंड, नागालैंड लोजन नो, आपका नोडल एजेंसी बनाई गई है और नोडल एजेंसी में राज्य के यानी छत्तीसगढ़ के और नागालैंड के एनआईटी रायपुर में रजिस्टर्ड, ध्यान रखिएगा एनआईटी रायपुर में रजिस्टर्ड 45 बच्चों को नागालैंड और छत्तीसगढ़ का भ्रमण कराया जाएगा। ठीक है, छत्तीसगढ़ का भ्रमण कराया जाएगा ताकि इन दोनों राज्यों की संस्कृति और सांस्कृतिक धरोहरों के बारे में बच्चों को पता कर चल सके। ठीक है, इसी के लिए युवा संगम 2023 में छत्तीसगढ़ में एनआईटी रायपुर को इसका नोडल एजेंसी एनआईटी नागालैंड के साथ मर्ज करके बनाया गया है। क्लियर रहेगा, तो करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहाँ पर आपका ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो पहली चीज कि अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य दिवस डिक्लेयर कौन करता है? तो अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य दिवस डब्ल्यू एच ओ के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है और डब्ल्यू एच ओ की स्थापना सेवेंथ ऑफ अप्रैल, सात अप्रैल 1948 को हुई थी। ध्यान रखिएगा 1948 को हुई थी और इसीलिए स्टैब्लिशमेंट डे के नाम से ही जिनेवा, ध्यान रखेंगे आप, जिनेवा, जिनेवा, जिनेवा में डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर है और वहीं से, वहीं से आपका वर्ल्ड इंटरनेशनल, अगर हम बात करें इंटरनेशनल हेल्थ डे के रूप में, हेल्थ डे के रूप में सेलिब्रेट करने की घोषणा की गई है। क्लियर रहेगा? तो सेवेंथ और अप्रैल, सेवेंथ ऑफ अप्रैल को यहाँ पर इंटरनेशनल हेल्थ डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। तो करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा आपका सेवेंथ ऑफ अप्रैल, ठीक है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ में याद रखिएगा एक अप्रैल से, एक अप्रैल से अगर आप देखेंगे तो शहरी मजदूर न्याय योजना, बेरोजगारी भत्ता योजना, डिफरेंट डिफरेंट टाइप की स्कीम्स जो है राज्य सरकार के द्वारा रन किया जा रहा है। क्लियर? चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी द्वारा किस वेटलिफ्टर को बैन कर दिया गया है? तो national anti doping agency that is NADA, NADA किसके ऊपर काम करती है? नाडा यहाँ पर डब्ल्यू ए डी ए के ऊपर काम करती है, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी के ऊपर काम करती है। तो वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी जो है कुछ स्टेरॉयड को, स्टेरॉयड की अगर हम बात करें, स्टेरॉयड को लेने के लिए जो कि आपके यहाँ पर ड्रग्स टाइप का काम करता है, इसके ऊपर बैन लगा के रखती है। तो वाडा ने जो स्टेरॉयड बैन किया है उसको ध्यान में रखते हुए नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी ने इसके कंज्यूमर्स को, यानी जो कंज्यूम करते हैं, जैसे बड़े-बड़े एथलीट्स इसको कंज्यूम करते हैं, ओलंपिक में जो जाने वाले जो एथलीट्स होते हैं, कॉमनवेल्थ गेम्स में, एशियन गेम्स में जाने वाले जो आपके यहाँ पर एथलीट्स होते हैं, वो इसको कंज्यूम करते हैं। इससे क्या होता है, यहाँ स्टेरॉइड्स थोड़ी सी एनर्जी के लिए और साथ ही साथ पावर्स के लिए स्टेरॉइड यूज करते हैं। तो नाडा के द्वारा, वाडा के द्वारा बैन किए गए, ध्यान से समझिएगा, वाडा के द्वारा बैन किए गए स्टेरॉइड के, स्टेरॉइड के कंजम्पशन के लिए नाडा के द्वारा संजीता चानू को, ध्यान रखेंगे आप, संजीता चानू को, ठीक है, दो बार एंटी डोपिंग के लिए, ठीक है, दो बार डोपिंग के लिए, टू टाइम्स डोपिंग के लिए बैन कर दिया गया। कितने साल के लिए? चार साल के लिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा, दो टाइम मतलब दो बार डोपिंग करने के लिए यहाँ पर आपका चार साल के लिए, फोर इयर्स के लिए बैन किया गया है। और कौन है संजीता चानू? तो ये कॉमनवेल्थ गेम्स की विनर है, कॉमनवेल्थ, ठीक है, सी डब्ल्यू जी, ध्यान रखिएगा, कॉमनवेल्थ गेम्स की विनर है। क्लियर रहेगा? क्लियर रहेगा? तो करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा यहाँ पर आपका Sanjita Chanu, correct option is C. Okay, आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, विश्व में सबसे अमीर स्पोर्ट्स ऑनर की सूची में निम्नलिखित में से कौन शीर्ष पर है? तो विश्व के सबसे अमीर स्पोर्ट्स ऑनर अभी तक अगर आप देखेंगे तो ये लिस्ट जारी की गई है फोर्ब्स के द्वारा।
फोर्ब्स की 2023 के लिए जो लिस्ट जारी की गई है, सूची जारी की गई है, उसमें भारत के भारत के इंडस्ट्रियलिस्ट मुकेश अंबानी, ध्यान रखेंगे, मुकेश अंबानी मुकेश अंबानी जो है विश्व के सबसे बड़े स्पोर्ट्स पर्सन हैं, ठीक है, जिनकी नेट वर्थ कितनी है 82.3 बिलियन डॉलर की, ठीक है 3 बिलियन डॉलर यूएसए, ठीक है, यूएस डॉलर की यहाँ पर नेट वर्थ है आपका स्पोर्ट्स का। वहीं अगर आप देखेंगे तो इससे पहले कौन था, तो आपको याद रखना है यहाँ पर कि इनसे पहले में अगर हम देखें तो सबसे पहले अगर आता है, सबसे पहले नाम आता है यहाँ पर आपका स्टीव बाल्मर का, याद रखिएगा सबसे पहले किसका नाम आता है, स्टीव वाल्मर। स्टीव वाल्मर जो थे पहले यहाँ पर सबसे टॉप में आते थे, और इनकी अगर हम देखें तो लॉस एंजलिस लॉस एंजलिस के लोकेशंस में अगर आप देखिएगा तो इनके फर्म का नाम है, और इनकी जो net worth billion at present है 80.5 यूएस डॉलर की है, 80.5 बिलियन यूएसडी की है। तो स्टीव वाल्मर को पीछे करते हुए मुकेश अंबानी वर्ल्ड के सबसे रिचेस्ट स्पोर्ट्स पर्सन बन चुके हैं, ठीक है, स्पोर्ट्स ऑनर बन चुके हैं। क्लियर रहेगा, करेक्ट ऑप्शन यहां पर बनेगा D, that is Mukesh Ambani. Okay okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के बनारसी पान को जीआई टैग दिया गया है? तो आप सभी को पता होगा GI tag that is geographical indication tag. तो जीआई टैग जो है उत्तर प्रदेश के बनारसी पान को दिया गया, बनारसी बनारसी पान को जीआई टैग प्रोवाइड किया गया। और इसके अलावा 22 ऐसे प्रोडक्ट हैं, 22 ऐसे प्रोडक्ट हैं जो कि बनारस के काशी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं और काशी एरिया से बिलोंग करने वाले सभी प्रोडक्ट को जीआई टैग दिया गया है। तो इस बार सर्वाधिक जीआई टैग में अगर आप देखिएगा तो जीआई टैग में सर्वाधिक यूपी के खास करके वाराणसी वाला एरिया, जो पुराना काशी जिसके बारे में हम जानते हैं, पुराना काशी वाला क्षेत्र के 22 प्रोडक्ट जीआई टैग में शामिल है। तो बनारसी पान के लिए पश्चिम बंगाल में कौन सा है, बांग्ला पान, ठीक है, बांग्ला पान। और यहां पर उत्तर प्रदेश में आपका बनारसी पान, बिहार का आपका मगही पान, ध्यान रखिएगा मगही पान, उत्तर प्रदेश में बनारसी पान, बनारसी पान, और बंगाल में बांग्ला पान। बांग्ला पान क्यों बोल रहा हूं, तो बंगला पत्ती बोलते हैं उसको, जो लिफ होती है ना, बांग्ला पत्ती, मीठी पत्ती, मगही पत्ती, चौड़ी पत्ती, ये सारी चीजें इसके पान के क्लासिफिकेशन में आते हैं। तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो पश्चिम बंगाल के बांग्ला पान जो है यहां पर ऑलरेडी ऑलरेडी बंगाल के लिए फेमस है, और यहाँ उत्तर प्रदेश के बनारसी पान को हाल ही में ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग प्रोवाइड किया गया है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या बन जाएगा, करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा ए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र संघ के सर्वोच्च सांख्यिकी आयोग का सदस्य किस राष्ट्र को चुना गया है? तो ध्यान से देखिएगा, संयुक्त राष्ट्र संघ के सर्वोच्च सांख्यिकी आयोग स्थापना 1947, 1947, और अस्थायी सदस्य में देखिएगा तो ध्यान रखेंगे भारत को हाल ही में, भारत को 1 जनवरी 2024 से, 1 जनवरी 2024 से लेकर के चार साल के लिए, फोर इयर्स के लिए अस्थायी सदस्यता दी गई है। किसमें? सर्वोच्च सांख्यिकी आयोग में। क्लियर रहेगा, जो वर्ल्ड के पूरे विश्व के आंकड़ों के ऊपर काम करते हैं, ठीक है, जो भी आपका वहां स्टैटिस्टिकल डेटा आता है उन सभी के ऊपर वर्क करते हैं, चाहे वो इकोनॉमिक डेटा हो, सोशल डेटा हो, एजुकेशनल डेटा हो, हेल्थ का डेटा हो, किसी भी तरीके का डेटा हो, सारे डेटा को एनालाइज करने के लिए भारत को उसमें स्थायी सदस्यता चार साल के लिए प्रोवाइड की गई है। कब से लागू होगा? एक जनवरी 2024 से। तो करेक्ट ऑप्शन यहां पर बन जाएगा आपका भारत। ठीक है, क्लियर रहेगा, क्लियर रहेगा। तो ये था आज का सेशन। अब बारी आपके स्टूडेंट धर्मा की। स्टूडेंट धर्मा में आज का क्वेश्चन है, नाटो के इकतीसवें सदस्य राष्ट्र के रूप में किस राष्ट्र ने सदस्यता ग्रहण की है? ध्यान से देखिएगा, NATO stands for North Atlantic Treaty Organization, ठीक है, और इसमें सबसे ज्यादा वर्चस्व कौन है? तो वर्चस्व रखता है USA, United States of America. NATO बनाया नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसमें स्वीडन ने और स्वीडन के साथ साथ फिनलैंड, ठीक है, फिनलैंड, नॉर्वे, नॉर्वे के बाद जॉर्जिया, ये सारे कंट्रियों ने अप्लाई किया था। अर्जेंटीना, ब्राजील, सब लोग यहां पर अप्लाई किए थे। तो इसमें बोला गया है कि हाल ही में इकतीसवें राष्ट्र के रूप में किसको शामिल किया गया है। तो इससे पहले अगर मैं बता दूं कि स्वीडन को, स्वीडन की सदस्यता के लिए, स्वीडन की सदस्यता के लिए हंगरी और तुर्की ने मना कर दिया। हंगरी एंड तुर्की, तुर्की ने उसको मना कर दिया है, मतलब स्टे लगा दिया है। क्लियर रहेगा। तो नाटो में ऐसा है कि कोई भी अगर कुछ बोल देता है तो वहां पर स्टे लग जाएगा, वो राष्ट्र जो है शामिल नहीं होगा। तो आपको यहां पर आंसर बताना है कि किस राष्ट्र को इकतीसवें राष्ट्र देश यानी कि सदस्य राष्ट्र के रूप में नाटो में शामिल किया गया। ओके, और पिछले क्वेश्चन में मैंने आपसे पूछा था तो वहां पर फिकी के महिला आयोग के महिला अध्यक्ष के रूप में, ठीक है, चालीसवें महिला अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सुधा शिव कुमार को। तो करेक्ट ऑप्शन वहां सुधा शिव कुमार होगा। और यहां इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। गाइस, आप लोग जितने लोग भी सोचते हैं कि हमारा सेशन नहीं आ रहा है डेली करेंट अफेयर्स का, तो उसके लिए आप वरी मत कीजिएगा। जो भी इंपॉर्टेंस रहता है मैं उन सभी को एक साथ क्लब करके लेकर के आ जाता हूं आपके लिए सेशन में, तो इस बात के लिए वरी मत कीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्द नेक्स्ट सेशन के साथ। बने रहिए चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much.